चलो, पूछो क्या कंफ्यूजन है आज। स्टार्ट
उन्हें क्या मिलता है? और उसका आंसर है what did they use to get तो इसमें यूज टू क्यों है?
नहीं, सवाल आपने गलत पूछा। आपका सवाल है कि उन्हें क्या मिलता था? क्वेश्चन है उन्हें क्या मिलता था, राइट? सबसे पहले हमें यह समझना है कि यह सेंटेंस पास्ट है या प्रेजेंट है या फ्यूचर है। क्या लगता है? पास्ट है, राइट? अब पास्ट में कौन सी कैटेगरी का सेंटेंस है? पास्ट रेगुलर एक्टिविटी, यानी कि हमेशा मिलता था, हमेशा मिलता था। लेकिन हमें यह समझना होगा कि जब भी हम पास्ट रेगुलर एक्टिविटी की बात करते हैं, जैसे एग्जाम्पल के लिए हम जाया करते थे तो वी यूज टू गो, वो खेला करते थे, they use to play, right. अब अगर इसी की बात करें कि हमें मिलता था, यानी कि हमें मिला करता था, तो we use to get, right. अब अगर इसे हम नेगेटिव में डालते हैं तो नेगेटिव में डालने से क्या होगा, we use to not get. नहीं तो दूसरा तरीका क्या है, डिड नॉट यूज करके। लेकिन अब अगर हम डिड नॉट यूज करेंगे तो क्या उसके बाद हमें यूज्ड बोलना पड़ेगा? यूज्ड बोलना पड़ेगा? नहीं, क्योंकि हम ऑलरेडी डिड नॉट यूज कर चुके हैं तो उसमें यूज के साथ डी नहीं आएगा, क्योंकि नेगेटिव्स के बाद हमेशा वी वन होता है, राइट। डिड नॉट के बाद हमेशा वी वन होता है, तो यूज्ड कैसे आएगा, उसमें से डी हट जाएगा। तो we did not use to get, सिर्फ यू एस ई, क्योंकि वी वन चाहिए हमें नेगेटिव में। अब इसी को अगर हम अगर मान लो इंटेरोगेटिव कर देते हैं, जो आपका सवाल है कि हमें क्या मिला करता था या फिर हमें क्या मिलता था, राइट, उन्हें क्या मिलता था, हमें क्या, एक ही बात है, सिर्फ पर्सन चेंज हुआ है, क्या मिलता था, तो ये सवाल हो गया, है ना। तो अब जब पास्ट रेगुलर एक्टिविटी के क्वेश्चंस जब मिलते हैं हमें, ध्यान से समझो, मैं फिर से बता रहा हूं, जब पास्ट रेगुलर एक्टिविटी के इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस हमें मिलते हैं तब वहां हम सिंगल मोमेंट का ही फॉर्मूला यूज करते हैं, जो होता है P plus did plus V one, यानी कि subject plus did plus verb one, उसी पर हम सेट करते हैं। तो उसके हिसाब से आंसर क्या निकला कि what did they use to get, यानी कि what did we use to get अगर हम है तो। अब उसमें सिर्फ एक बात गौर करनी है कि उसमें से यूज्ड नहीं होगा, डी हट जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने ऑलरेडी डिड यूज किया है। दूसरी बात, अगर आप में से कुछ लोग अभी भी कंफ्यूज्ड हैं तो बता दूं, सिंपल सी बात है, डू डज डिड, ठीक, do does did, did not, does not, could not, can not, will not, will not be, ये जितने भी होते हैं नेगेटिव्स या फिर मान लो डू डज डिड, ये भी हुए, इनके बाद हमेशा वी वन यूज होता है। जैसे should, could, would, might, must, ये जितने भी हैं इनके साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है। तो जब इसमें डिड हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं तो फिर यूज्ड नहीं आएगा, बस यूज्ड में से डी हट जाएगा, तो सेम आंसर हो गया हमारा।
तो कैसे पता चलेगा कि डिड भी इसमें यूज होगा और यूज भी?
अभी मैंने क्या बताया कि पास्ट सिंगल मोमेंट वाले जो सेंटेंसेस होते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए अगर इसी को हम ऐसे करें कि उन्हें मिला, उन्हें मिला, एक मिनट सुनो, उन्हें मिला, कितनी बार मिला? एक बार, यानी कि हम पर्सन प्लस वर्ब टू लगाएँगे, दे गॉट, राइट। या फिर आप अगर दूसरा फॉर्मूला यूज करेंगे P plus did plus V one का, तो दे डिड गेट। अब डिड के बाद में गॉट बोल सकते हो क्या? नहीं ना, नहीं ना। तो बस यहाँ पर भी तो ऑलरेडी हमारा डिड आ चुका है, तो फिर उसमें यूज्ड कैसे बोलोगे? उसमें से डी हटाना पड़ेगा, सिर्फ यूज आएगा, क्योंकि डिड ऑलरेडी यूज कर चुके हैं। लेकिन आपका अब सवाल एक और क्या दिमाग में आ सकता है कि हम यूज क्यों यूज करें, ये आपका सवाल होना चाहिए, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, समझे? यही था ना सवाल। तो इसका जवाब बहुत सिंपल है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि ये पास्ट रेगुलर एक्टिविटी का क्वेश्चन है। तो पास्ट रेगुलर एक्टिविटी में हम क्या यूज करते हैं? यूज ना यूज करते हैं, तो इसीलिए उसमें से यूज, यूज आया, उसमें से डी हटाकर, क्यों? क्योंकि डिड हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं। अब मैं कुछ और एग्जाम्पल दे देता हूँ और भी क्लियर जैसे एग्जाम्पल के लिए, आ, क्या हम दौड़ा करते थे? तो did we use to run, इसमें से डी हटा। क्या हम एक साथ प्रैक्टिस किया करते थे? तो did we use to practice together, सब में डी हट जाएगा, सिर्फ यूज रहेगा, यूएससी। क्या तुम मेरी मदद किया करते थे? Did you use to help me. क्या हम वहाँ रोज जाया करते थे? Did we use to go there every day. अब अगर मान लो डब्ल्यू एच डालते हैं कि हम वहाँ रोज क्यों जाया करते थे, तो क्या हो जाएगा? Why did we use to go there every day. Used में से डी हट गया, यूज रहेगा।
सर विनय का क्वेश्चन ये है सर कि मतलब हम कैसे समझेंगे कि वहाँ पे यूज लगेगा?
अब कोई कंफ्यूजन? अभी तो बताया, वो तो पास्ट रेगुलर एक्टिविटी है, इसीलिए हाँ
हाँ वो समझ गए सर, मतलब हाँ वो इसका क्वेश्चन है।
मतलब डिड और यूज साथ में लगे।
देखो, पास्ट रेगुलर एक्टिविटी के सेंटेंसेस हो या पास्ट सिंगल मोमेंट के सेंटेंसेस हो, दोनों को P plus did plus V one पर सेट करेंगे बस। ठीक है, मैंने अभी आपको कितने एग्जाम्पल्स दिए हैं। अगली कंफ्यूजन,
सर मेरा क्वेश्चन ये था सर कि जैसे वाज वर यूज करते हैं हम, कैसे डिड कभी कभी यूज करते हैं, नहीं समझ में आता सर कि मतलब यहाँ डिड लगेगा या जैसे था वहाँ पे, अब वहाँ पे वाज वर भी लगता है और डिड भी लगता है, तो हमको ये चीज समझ में नहीं आता यहाँ डिड होगा या वाज वर।
हम्म, ओके, ये अच्छा सवाल है। ये क्वेश्चन है कि कई बार हम सेंटेंसेस में देखते हैं कि था थी आता है, और था थी का मतलब तो वॉज होता है, वॉज या वर, तो वहाँ पर हम ऐसा क्यों नहीं करते हैं, ये इसका सवाल है, राइट। तो आप में से जो फ्रेशर्स हैं, जो बिल्कुल फ्रेशर्स हैं, आप क्या करते हैं, जैसे सेंटेंस में सुनोगे था, आप उसी वक्त वॉज यूज कर देते हो। ये आपकी परेशानी है। तो हर था का मतलब वॉज नहीं होता है, जैसे हर भी का मतलब ऑल्सो नहीं होता है, जैसे हर तक का मतलब टिल नहीं होता है, उसके और भी कई सारे मतलब होते हैं। तो सबसे पहले तो हमें कैटेगरी पकड़नी होगी ना। अब मैं आपको एग्जाम्पल दूँगा, आपकी, आपकी कंफ्यूजन पूरी क्लियर हो जाएगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए वो गया था, सेंटेंस है वो गया था। हमने जैसे सुना था या भाई वॉज यूज कर लो, आपके दिमाग में सबसे पहले वॉज आ जाएगा, यही गलती है। वो गया था, हमें देखना है कि वो कितनी बार गया था, एक बार, तो वो कौन सी कैटेगरी में सेंटेंस पड़ेगा? डिड वाली कैटेगरी, सिंगल मोमेंट, या तो सब्जेक्ट प्लस वी टू, नहीं तो subject plus have has had plus V three, नहीं तो subject plus did plus V one. इन तीनों में से कोई एक पकड़ सकते हैं आपकी सुविधा के हिसाब से, क्योंकि आप लोग फ्रेशर्स हैं। तो अब यहाँ पर वॉज का तो कोई काम ही नहीं है। आपने था सुना, आपने सोचा वॉज आएगा, नहीं जरूरत है उसकी, क्योंकि वो कैटेगरी अलग है। तो इसमें हो जाएगा कि ही वेंट देयर या फिर ही हैड गॉन देयर, या फिर आपके हिसाब से जो बिल्कुल फ्रेशर्स हैं ही डिड गो देयर, क्योंकि जाने वाला काम तो एक ही बार हुआ। तो कम्युनिकेशन में तीनों यूज किया जा सकता है, लेकिन रिटर्न इंग्लिश के टाइम पर आपको P plus have has had plus V three use करना पड़ेगा। ठीक है, अब मान लो अगर हम बोलें कि वो घर पर था, वो घर पर था, अब यहाँ भी था आ रहा, यहाँ आपको वॉज यूज करना पड़ेगा। अब सवाल है कि यहाँ वॉज क्यों हुआ, वहाँ यूज क्यों नहीं हुआ, ये सवाल है ना। तो सिंपल सी बात है, सेंटेंस वन जो हमने इसके पहले कवर किया उसमें हमने देखा कि उसमें एक एक्शन था, राइट, एक एक्शन था, यानी कि वो वहाँ गया था या फिर वो गया था, वो गया, जाने वाला एक काम था ना उसमें, यानी कि पर्सन कुछ कर रहा था, पर्सन डूअर था, उसमें एक्शन था, जिसकी वजह से क्या हुआ, उसमें हमने वॉज यूज नहीं किया, उसमें हमने डायरेक्टली वर्ब यूज किया, क्योंकि वर्ब का मतलब क्या होता है, एक्शन, काम, क्रिया। यहाँ पर क्या है कि वो घर पर था, क्या यहाँ पर कोई एक्शन है? नहीं है, तो यहाँ पर वॉज आएगा, ही वॉज एट होम। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बोलूं कि मैं कैश हूँ, तो I am cash, है ना, मैं कैश था, आई वॉज कैश, इसमें कुछ कर रहा था कैश? नहीं, तो यहाँ वॉज हुआ था के लिए। अब देखो कैश ने देखा था, यहाँ भी था आया, यहाँ पर वॉज नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर एक एक्शन है, कैश कुछ कर रहा था, तो कैश सॉ या फिर कैश हैड सीन, ये होता फर्क था और था। सबसे पहले कैटेगरी पकड़ो। अगला सवाल,
सर पर्सन डूअर होगा तो ठीक लगेगा।
डिपेंड करता कौन सी कैटेगरी का सेंटेंस है।
तो फिर यहाँ पे हैड जो यूज किए सर तो हैड तो हम लोग पास में कोई चीज रहता है हैव हैज हैड तब यूज करो।
ये पिछले संडे को special class के वीडियो में मैंने इसको पूरे डिटेल में समझाया, आप वाला वीडियो जाकर देख लेना, लास्ट संडे वाला special class का। अगला सवाल,
क्या पूछा पूछ जाने वाला था।
अच्छा सवाल है हमें क्या पूछा जाने वाला था। अच्छा सुनो, बहुत अच्छा सवाल है एहतशाम का कि हमें क्या पूछा जाने वाला था। सबसे पहले आपको बता दूँ कि वाला वाली वाले सेंटेंसेस में हम क्या करते हैं।
इसके लिए आपको बाकायदा एक वीडियो मिलेगा, आपको सर्च मारना है Supposed to by SARJEET SIR, वो वीडियो आपके पास आ जाएगा, या फिर About to by SARJEET SIR, वो पूरा कॉन्सेप्ट आपका आ जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आप कंफ्यूज्ड हो, मैं आपको बताना चाहता हूँ, चलो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले वाला वाली वाले सेंटेंसेस में हम यूज करते हैं formula person plus is am are was were plus suppose to या फिर About to plus V one. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अपने अपने हिसाब से देख लो। Person plus is am are was were plus suppose to या फिर About to या फिर, अ, प्लस वी वन। ये होता है फॉर्मूला हमारा वाला वाली वाले सेंटेंसेस के लिए। अब एग्जाम्पल के लिए अगर हम देखें कि हम जाने वाले हैं, हम जाने वाले हैं, तो इस फॉर्मूले पर अगर सेट करेंगे तो आंसर निकलेगा we are suppose to go, या फिर हम बोल सकते हैं we are About to go. अब इसको अगर पास्ट में ले जाएं, हम जाने वाले थे, तो we were suppose to go या फिर we were About to go, क्योंकि पास्ट के लिए ऑप्शंस थे वाज और वर। एक सवाल आपका यहां आ सकता है कि फ्यूचर वाले सेंटेंसेस को इसमें कैसे सॉल्व करेंगे इस फॉर्मूले से, राइट। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम बोलें कि हम 25 तारीख को जाने वाले हैं, हम 25 तारीख को जाने वाले हैं, तो हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं ना, राइट। तो इस फॉर्मूला में जो मैंने आपको इस फॉर्मूले में बताया कि P plus is am are was were suppose to About to plus V one, इसमें फ्यूचर के लिए कोई विल जैसा कुछ लग रहा है? नहीं। तो सवाल है कि फ्यूचर वाले सेंटेंसेस इसमें सॉल्व कैसे करेंगे? तो उसका जवाब बहुत सिंपल है कि इस तरह के सेंटेंसेस में फ्यूचर वाले सेंटेंसेस को भी प्रेजेंट वाले ऑप्शन से ही सॉल्व कर लेते हैं, उसके लिए कुछ अलग से लगाने की जरूरत हमें नहीं होती है। प्रेजेंट वाले ऑप्शन हमारे पास कौन से तीन हैं, इज एम आर, राइट। अब देखो यहां पर क्या होगा। हमारा सवाल है कि हम 25 को जाने वाले हैं और हमारा सेंटेंस 1 क्या था, हम जाने वाले हैं। तो अगर इस सेंटेंस 3 में से हम 25 को, इस पार्ट को अगर निकाल दें तो बचता क्या है, हम जाने वाले हैं, ठीक सेंटेंस 1 की तरह। तो हम जाने वाले के लिए हमने क्या सेंटेंस सॉल्व किया था कि we are suppose to go या फिर we are About to go. तो यहां भी उसका आंसर क्या निकल जाएगा कि हम 25 को जाने वाले हैं, we are suppose to go या फिर we are About to go. बस अब आगे हमें क्या ऐड कर देना है, 25 को। तो अब डेट है, डेट के साथ मैंने क्या बोला था, ऑन यूज करने के लिए, वेरी गुड।
और
तो we are suppose to go on twenty fifth, बस यही चीज आगे ऐड कर दी जाती है, इसके लिए कुछ अलग से यूज नहीं करना पड़ता है। इज एम आर वाले ऑप्शन से ही हमारे सेंटेंसेस फ्यूचर वाले बन जाते हैं। अब एहतशाम का सवाल ये नहीं है, उसका सवाल है कि हमें क्या पूछा जाने वाला था, राइट। तो अब हम यहां पर इस सेंटेंस को ध्यान से समझेंगे। अगर इस सेंटेंस का अलग एक सेंटेंस निकालते हैं कि हम पूछने वाले थे, हम पूछने वाले थे तो आंसर क्या निकल जाएगा? हम पूछने वाले थे, क्या होगा बोलो? हाँ जी, क्या होगा?
We were we were we were about to ask.
We were about to ask या फिर we were suppose to ask किसका आंसर निकला? हम पूछने वाले थे, हम पूछने वाले थे। We we were suppose to ask लेकिन सवाल क्या है? हमें क्या पूछा जाने वाला था? है ना? बात को समझो। यहाँ पर हम नहीं पूछ रहे हैं।
हमसे कोई
हमसे कोई पूछ पूछ रहा है। हमें क्या पूछे, पूछा जाने वाला था? तो इस सेंटेंस को सुनकर देखो, समझकर कि हमें क्या पूछा जाने वाला था। ये सेंटेंस कोई ऐसे स्टेटमेंट नहीं है, एक एक सेंटेंस प्लेन सेंटेंस नहीं है। यह है पैसिव है ना? अब आपको क्या लगता है कि पैसिव सेंटेंसेस जो मैंने आपको चैप्टर दिखाया है या फिर आपको वीडियो बनाकर दिया है पैसिव का, क्या वही पैसिव होते हैं? नहीं। पैसिव सेंटेंस कोई सा भी हो सकता है, किसी भी फॉर्मूले का हो सकता है, किसी भी चैप्टर का हो सकता है। तो इसमें सपोज्ड वाले सेंटेंस का यह पैसिव है। सपोज्ड वाले सेंटेंस का पैसिव। अब आप अगर एक वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा जाकर के, आप सर्च मार सकते हो। मैंने एक वीडियो इस पर बनाया है जिसमें आपको एक ट्रिक बताई है मैंने। मैंने उस वीडियो में ट्रिक बताई है कि आप कैसे किसी भी सेंटेंस को पैसिव में कन्वर्ट कर सकते हैं। वो ट्रिक बताई है मैंने उस वीडियो में। वो वीडियो जाकर देखना how to make any sentence passive by SARJEET SIR, आपको वीडियो मिल जाएगा। फिलहाल इसका आंसर जो है वो मैं आपको बता दूँ कि what were we supposed to be asked. फिर से एक बार रिपीट कर दूँ, what were we supposed to be asked. अब इसका फॉर्मेट ये कैसे सेट हुआ वो वीडियो देख लेना जाकर के, आपको पूरा कॉन्सेप्ट मिल जाएगा कि कैसे भी किसी भी सेंटेंस को हम पैसिव बना सकते हैं। वी थ्री, पैसिव में हमेशा वी थ्री,
कैसे समझें कि पैसिव सेंटेंस क्या है? ये तो क्वेश्चन
क्योंकि सिंपल सी बात है। अगर मैं बोलूँगा कि अब मान लो आप, आप ही का एग्जाम्पल लेते हैं कि कैश मूवी देख रहा, कैश मूवी देख रहा, तो यहाँ पर एक्शन कौन है, कौन कर रहा? कैश कर रहा, कैश ही ना कुछ कर रहा, तो कैश इज वॉचिंग मूवी। अब इसको घुमा दिया जाए, कैश को मूवी दिखाई जा रही है, यहाँ कैश देख रहा मूवी, उसे दिखाई जा रही है ना, तो यहाँ से पकड़ में आ जाएगा कि पैसिव है। उसी तरह देखो ये सेंटेंस कौन सा था कि हम पूछने वाले थे, तो यहाँ पर एक्शन कौन कर रहे थे? हम। We were suppose to ask. अब अगला सवाल क्या आ गया था, हमें क्या पूछा जाने वाला था, तो क्या हम पूछ रहे थे, कोई और हमें पूछने वाला था, यानी कि हो गया पैसिव, ऐसे पकड़ा गया। अगला सवाल,
सर सर यहाँ पे क्वेश्चन एक था जैसे वो साइंस नहीं पढ़ना चाहता था। यहाँ पर शुड हमको समझ में नहीं आता कि यहाँ पर डिड क्यों लगा।
हाँ जी, ठीक। सवाल है कैश का कि वो साइंस
नहीं पढ़ना चाहता।
नहीं पढ़ना चाहता था, वो साइंस नहीं पढ़ना चाहता था, ठीक है, ये है सवाल हमारा। तो अब बताओ कि वो साइंस नहीं पढ़ना चाहता था, अगर मैं बोलूं कि वो साइंस पढ़ना चाहता है, वो साइंस पढ़ना चाहता है, तो है के लिए हम क्या करेंगे, ये प्रेजेंट है। अब प्रेजेंट में ये क्या है, सिंगल मोमेंट है कि सॉरी प्रेजेंट में ये नाउ है कि रेगुलर एक्टिविटी है, वो साइंस पढ़ना चाहता है,
सर सिंगल मतलब रेगुलर नहीं।
रेगुलर एक्टिविटी है, वो साइंस पढ़ना चाहता है, आंसर क्या निकल जाएगा,
He want to
क्या हो गया, पर्सन प्लस वी वन,
Who want to study?
क्या होगा आंसर,
चाहता
He want to science study.
He wants study.
शाबाश, he wants to study, ही है ना थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर, तो he wants to study science. अब अगर इसको नेगेटिव कर दें कि वो साइंस नहीं पढ़ना चाहता तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा,
He did not.
He did not want to study.
He did not want.
अरे प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, डिड नॉट कहां से आएगा,
Does
ही डज नॉट। जैसे he wants to study science, इसका उल्टा क्या होगा, negative, he does not want to study science, he does not want to study science. उसी तरह अगर कहें कि वो साइंस पढ़ना चाहता था, कितनी बार, है ना, पास्ट हो गया, इसमें सब्जेक्ट प्लस वी टू लग जाएगा। चाहना मतलब क्या होता है, वांट, उसका वी टू क्या हुआ, वांटेड, तो he wanted to study science.
One.
इसका नेगेटिव कर देंगे ठीक वैसे ही कि वो साइंस नहीं पढ़ना चाहता, तो क्या हो जाएगा, he did not want to study science. समझे? अगला सवाल।
सर यहाँ पर क्वेश्चन है क्या तुम मुझे मुझे समझा पाओगे?
हम्म,
तो यहाँ पर सर मेक जो लगता है सर ये नहीं समझ में आता कि मेक कैसे
देखो ऐसा है कि सबसे पहले तो बता दूं, सवाल है इसका कि क्या तुम मुझे ये समझा पाओगे, ठीक है, क्या तुम मुझे ये समझा पाओगे। देखो समझना मतलब क्या होता है, अंडरस्टैंड, लेकिन समझाना मतलब क्या होता है,
अंडरस्टैंड अंडरस्टूड नहीं।
समझना मतलब अंडरस्टैंड हुआ, समझाना मतलब क्या होता है, समझाना मतलब मेक अंडरस्टैंड होता है। और ये ट्रायंगल वाला चैप्टर है, आपको जाकर टाइप करना है मेक बाय SARJEET SIR या फिर गेट बाय SARJEET SIR, आपको पूरा कॉन्सेप्ट आ जाएगा पूरे वीडियो में। इसीलिए यहां पर मेक हुआ कि how will you be able to make me understand this, तुम मुझे ये कैसे समझा पाओगे। अगला सवाल,
सर कल की कल फ्राइडे था।
हाँ
कल की कल।
कल की कल, अच्छा मतलब कल, अच्छा परसों फ्राइडे था ये बोलना चाहते हो। तो देखो परसों दो तरह का होता है, परसों एक आने वाला परसों होता है और एक बीता हुआ परसों होता है। तो जो आने वाला परसों होता है उसको बोलते हैं the day after tomorrow, the day after tomorrow. और जो बीता हुआ परसों होता है वो होता है द डे बिफोर यस्टरडे, ठीक है, the day before yesterday. Next question,
सर आने वाले परसों को?
ये क्वेश्चन है।
The day after tomorrow,
sir जो बीता हुआ होता है।
the day before yesterday. Next question. हाँ पूछो।
ऐसा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता।
अच्छा, ये तो बहुत सिंपल सी बात है, ऐसा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो इट मे हैपन और it may not, it may happen और इट मे नॉट। ठीक है, अब आपका सवाल ये मे कहाँ से आया है ना, ये आपको जानना।
जी सर।
देखो इस पर भी वीडियो है, may might by SARJEET SIR, may by SARJEET SIR, may might by SARJEET SIR, must by SARJEET SIR, may may might must by SARJEET SIR. इसको देखो, एक एकदम सिंपल ट्रिक बता रहा हूँ, हालाँकि वीडियो जरूर देख लेना, पूरे डिटेल में पता चल जाएगा। अभी मैं एक रफ आइडिया देता हूँ। उसमें क्या होता है, मे माइट मस्ट को लेकर एक सिंपल कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में रखो कि मे को पकड़ो, हाँ यहाँ सुन लो, मे को पकड़ो 25%, माइट को पकड़ो 50% और मस्ट को पकड़ो 100%। एकदम सिंपल। कैसे? बारिश हो सकती है। अब अगर आपको 25% चांसेस लग रहे हैं तो इट मे रेन, अगर 50% है तो इट माइट रेन, अगर 100% है तो इट मस्ट रेन। तो आपका सवाल है ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, मतलब इसमें आपको चांसेस कम है, तो इसीलिए वहाँ पर मे का यूज हुआ कि इट मे हैपन और इट मे नॉट। अगला सवाल,
सर क्वेश्चन है, उसने मुझे ये नहीं करने दिया, तो यहाँ पर हमको लेट नहीं समझ में आता सर कि लेट कैसे यूज होगा।
हम्म, फिर से बोर मत होना, टाइप करना है लेट बाय SARJEET SIR, आपको वीडियो मिल जाएगा पूरा टोटल।
नहीं, लेकिन उसमें बीच में लेट आता वो नहीं समझ में जो बीच में लेट आता वो नहीं समझ आता।
सर चलो इसे चलते रहने दो।
हम्म, पहले उसकी बात का जवाब दे दूँ।
दे।
सवाल है क्या था,
उसने मुझे ये नहीं करने दिया।
उसने मुझे ये नहीं करने दिया। इसमें लेट का यूज होगा क्योंकि ये लेट वाला चैप्टर है, पूरी डिटेल में जानना है तो लेट टाइप करके बाय SARJEET SIR करो, पूरा आ जाएगा वीडियो। दूसरी बात बोल, तू ही बोल दे,
नहीं सर,
लेट का क्या होता है, यहाँ लेट क्यों आया, क्योंकि लेट में क्या होता है कि हमें लास्ट में मिल, देखो पहचानने का तरीका मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ, बाकी पूरा वीडियो घर पर देख लेना क्योंकि इस वीडियो में फिर रिपीटेड कंटेंट हो जाएगा। देखो लास्ट में आपको क्या सुनने को मिलेगा, एक शॉर्टकट की दे रहा हूँ, उससे पता चल जाएगा कि लेट आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है, यही सवाल है ना। लास्ट में आपको सुनने को मिलेगा दिया, दिए, दी, या फिर देता है, देती है, देते हैं, देता हूँ, या फिर देंगे, दूँगा, देगा। अगर ये ये वर्ड्स अगर लास्ट में है तो समझ लो कि ये लेट वाले सेंटेंसेस हैं। एकदम शॉर्टकट तरीका। अब देखो कैसे एग्जाम्पल दिखाता हूँ और क्लियर हो जाएगा। मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगा, देखो दूँगा आया, तो I will not let you go. उसने मुझे जाने नहीं दिया, दिया, अभी दिया बोला ना, तो he did not let me go. हम उससे आने नहीं देते हैं, देखो देते हैं भी बोला मैंने अभी आपको लिखा, तो we don't let them come. तो वही यहाँ पर क्या है कि उसने मुझे, सवाल क्या था,
उसने मुझे न, ये नहीं करने दिया।
ठीक, तो देखो दिया आया, तो उसने मुझे ये नहीं करने दिया, तो he did not let me do this. एकदम सिंपल ट्रिक बता दी ना। अब पूरा चैप्टर अगर देखना, वीडियो जाकर देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन,
सर मैंने बैच डी को बारह पंद्रह बुलाया था।
हाँ फिर से वही जो हमने एकदम स्टार्टिंग में बोला वही चीज़ है। मैंने बैच बी को 12:15 पर बुलाया था, एक ही बात है। अब यहाँ पर था सुनकर तुरंत वॉज मत यूज कर देना। सबसे पहले तो समझना होगा ना कि कितनी बार बुलाया था, एक बार, यानी कि पास्ट एक्टिविटी है, तो subject plus V two use कर देना है, या फिर subject plus have has had plus V three, जो मैंने पहले ही बताया। तो आई कॉल्ड नहीं तो I had called batch B at 12:15, ठीक है। अब अगर हाँ, अब अगर इसी को ऐसे बोलोगे कि बैच बी मौजूद था, तो अब दोनों सेंटेंस में फर्क समझो, जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया कि मैंने बुलाया था, मतलब यहाँ पर मैं पर्सन, मैं जो था वो एक्शन में था, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, वर्ब यूज किया था। अब बैच बी मौजूद था, क्या बैच बी कुछ कर रहा था, एक्शन में नहीं था, तो यहाँ पर था के लिए वॉज आ जाएगा कि बैच बी वॉज प्रेजेंट। यही होता है। अगला सवाल,
चलो इसे चलते रहने दो।
एक ही चीज है, चलो इसे चलते रहने दें, है ना, तो मैं इसे चलते रहना, रहने दूँगा, अभी मैंने बोला लेट आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर, लेकिन ये सेंटेंस बहुत इंटरेस्टिंग सेंटेंस है क्योंकि इसमें दोनों यूज होंगे, इसमें लेट्स भी यूज होगा, इसमें लेट भी यूज होगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसे सेंटेंस बनता है क्या? बिल्कुल यही एग्जाम्पल है हमारा। इसमें लेट्स भी आएगा, लेट भी आएगा। पहला लेट्स कैसे, इसका सबसे पहले तो आंसर बता दूँ कि चलो इसे चलते रहने दें, चलो इसे चलते रहने दें। तो सबसे पहले चलो के लिए हम क्या करते हैं, बोलेंगे ना चलो चलो खेलते हैं, तो लेट्स प्ले, चलो मिलते हैं, लेट्स मीट। तो यहाँ चलो के लिए सबसे पहले क्या निकल गया हमारा, लेट्स। लेट्स एक तरफ आ गया हमारा। अब क्या है, इसे चलते रहने दें, इसे चलते रहने दें। अगर मैं मान लो शबीना को बोलता हूं कि इसे खाते रहने दो, तो उसको क्या बोलूंगा, लेट हिम कीप ईटिंग, है ना, उसे, उसे बात कर, करते रहने दो, लेट हिम कीप टॉकिंग, तो इसे चलते रहने दो, लेट इट गो ऑन। तो अब पूरा सेंटेंस क्या हुआ, let's let it go on. तो एक बार लेट्स भी आया, एक बार लेट भी आया, तो let's let it go on, ये इसका आंसर हुआ। अगला सवाल, देखो आपको एक हफ्ता मिलता है ये सोचने का कि संडे को special class में जाकर पूछना क्या है, और यहाँ आकर मूर्ति बन के बैठ जाते हो। पूछो क्या पूछना, एक हफ्ते में आपको सोच नहीं सकते हो क्या पूछना।
सर रहा था रही
हम्म।
अभी बताएँ सर।
रहा रही वाले सेंटेंसेस में हमेशा we four use होता है। ये, ये एकदम बेसिक्स चैप्टर वन में आपको दिखाया गया था, जिसमें नाव वाली कैटेगरी है दोनों।
नहीं इसमें क्वेश्चन है ना क्या वो गाने बजा रहे थे?
हम्म। वही तो चीज, वही तो चीज है। सवाल है क्या
पर इसका आंसर था वेयर they play song
play नहीं होगा, प्लेइंग होगा।
उसमें आईएनजी पर आप नहीं
आपने, आपने नोट गलत किया होगा, आपने आईएनजी मिस कर दिया उसमें। नहीं नहीं, ये आपका जो जैसे प्रेजेंट नाउ पास्ट नाउ, या फिर Grammar के हिसाब से बोला जाए प्रेजेंट कंटिन्यूअस पास्ट कंटिन्यूअस, इसमें आपका आईएनजी आएगा ही आएगा रहा रही के साथ में, इज एम आर के साथ में या फिर वॉज वर के साथ में। वो आपने नोट गलत किया, नोट गलत किया आपने। नेक्स्ट,
चलेगा कि ऑफ़ यूज़ करना है।
जैसे एग्जाम्पल
जैसे इसमें था वो तुम्हारा ख्याल क्यों नहीं रखता है?
देखो, सवाल है कि वो तुम्हारा ख्याल क्यों नहीं रखता है, है ना, वो तुम्हारा ख्याल क्यों नहीं रखता है। तो यहाँ पर देखो, ख्याल रखने के लिए हम दो चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, या तो हम टेक केयर यूज़ कर सकते हैं या फिर हम लुक आफ्टर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फ़र्क क्या है दोनों में? अगर हम टेक केयर यूज़ करते हैं तो टेक केयर के साथ हमें ऑफ यूज़ करना पड़ता है। जैसे आपने कई बार किसी को आप लोग टेक्स्ट भी करते हो तो देखते हो ना कि take care of yourself लिखते हैं ना हम लोग, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। तो टेक केयर के बाद में हम ऑफ यूज़ करते हैं। और अगर आपको ये ऑफ का ऑफ वाली कंफ्यूजन हटानी है तो लुक आफ्टर यूज़ कर लो, उसके बाद कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है कि लुक आफ्टर योरसेल्फ, ऐसा होता है। सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है इसका कि क्या उसे रोज़ाना खरीदारी करनी पड़ती है। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इस पर बहुत अच्छा AXPLANATION आने वाला है, ध्यान से समझो। सवाल है क्या उसे रोज़ाना खरीदारी करनी पड़ती है, है ना।
जी सर।
तो यहाँ पर सबसे पहले आपको बता दूँ कि पड़ता है, पड़ा, पड़ेगा के लिए हम हमेशा यूज करते हैं have to, has to, had to, ठीक है। इसके लिए आपको दो वीडियोस मिलेंगे, एक पार्ट वन और एक पार्ट टू। आप जैसे ही टाइप करोगे have by SARJEET SIR, आपको पार्ट वन वाला वीडियो मिल जाएगा जिसमें हैव हैज हैड होगा। अब अगर टाइप करोगे have to by SARJEET SIR तो उसमें पार्ट टू मिलेगा have to has to had to, ठीक है। उसमें पूरा आपको डिटेल्स में चैप्टर मिल जाएगा फुल कॉन्सेप्ट के साथ। लेकिन अभी मैं आपको एक, एक रफ आइडिया देता हूँ कि क्या उससे रोजाना खरीदारी करनी पड़ती है। तो पड़ता पड़, पड़ती है के लिए हम क्या यूज करते हैं, Have to या फिर हैज टू। अब उस चैप्टर में आपको बताया गया था जब आपने special क्लासेस ली थी कि Have to का यूज होता है किसके साथ में, he she it one name के अलावा बाकी पर्सन के साथ।
है ना? जैसे वी हो गया, दे हो गया, यू हो गया, या फिर एक से ज़्यादा नाम हो गए, तो उसमें हम क्या करते हैं? Have to. और ही she it के वन नेम के साथ में क्या करते हैं? हैज़ टू, है ना? और had to का तो पास्ट में होता है, हर पर्सन के साथ किया जा सकता है। यहाँ सवाल है, क्या उसे रोजाना खरीदारी करनी पड़ती है? पड़ती है, यानी कि प्रेजेंट है। लेकिन प्रेजेंट में ये क्या है? ये स्टेटमेंट है कि नेगेटिव है कि क्वेश्चन है?
क्वेश्चन
इंट्रोगेटिव
क्वेश्चन, यानी कि एक सवाल है कि क्या उसे रोजाना खरीदारी करनी पड़ती है? इसका आंसर निकलता है does he have to shop every day. अब मैं फिर से पहले रिपीट कर दूँ, does he have to shop every day. अब यहाँ पर कुछ लोगों का सवाल ये आ सकता है कि भाई अभी आपने कहा कि ही she it और वन नेम के साथ में हैज होता है, तो यहाँ ही के बाद में हैव क्यों आया? ये आपका सवाल हो सकता है। सवाल यही है ना कि भाई ही she it one name के साथ में अभी आपने बोला हैज होगा, तो यहाँ पर हैव क्यों आया, राइट? यहाँ इसलिए हैव आया क्योंकि हमने यहाँ पर यूज किया है डज। तो बात याद रखना हमेशा, do does did, अभी पहले भी मैंने बताया था explanation में, do does did हुआ, कैन हुआ, कुड हुआ, शुड हुआ, माइट हुआ, मस्ट हुआ, इनके बाद हमेशा क्या आता है? वी वन, ठीक। तो इसीलिए यहाँ पर हमने हैज हैड यूज नहीं करके हैव यूज किया है, भले ही पर्सन उसमें ही है। क्योंकि अच्छा एक और बात, दो बातें बताता हूं, पूरा क्लियर हो जाएगा। एक बार और, और समझो, ये सेंटेंस कहाँ का है, कहाँ का इंटेरोगेटिव है बताओ? प्रेजेंट तो है, प्रेजेंट में कहाँ का इंटेरोगेटिव है? कंटिन्यूअस का है कि रेगुलर का है?
सूरज
रेगुलर। तो प्रेजेंट रेगुलर एक्टिविटी का इंटेरोगेटिव हम किस फॉर्मूले पर सेट करते हैं? आज ही मैंने आपको इंटेरोगेटिव दिखाया, P plus do does plus V one करते हैं ना, P plus do does plus V one, तो उसी फॉर्मूले पर तो इसको सेट किया है, P plus do does plus V one. तो यहाँ पर पर्सन कौन था? ही था, ही था, हाँ। तो P plus do does plus V one, अब पर्सन कौन है? ही, तो ही के साथ में डू या डज? देखो साफ साफ डज लिखा हुआ, ही के साथ डज है ना, तो ही डज। अब हमें चाहिए वी वन, तो हैज और हैड नहीं आएगा, वहाँ पर हैव आएगा। He does have, he does have to. अब उसका वन टू टू वन कर देंगे, क्या हो जाएगा? डज ही have to. इसीलिए इसका आंसर निकला does he have to shop every day, है ना, does he have to shop every day. दूसरी बात, अब आप में से कुछ लोग मुझे पता है अभी भी कंफ्यूज हैं कि सर ठीक है क्लियर है पर तसल्ली नहीं हुई। ऐसा होता है कभी कभी कि आंसर सुनकर हमें लगता है कि हाँ ठीक है, पर अंदर से लगता है ना कि मतलब नहीं, कुछ और बेहतर से इसको अगर समझाया जाए तो बढ़िया है। तो एक सिंपल सी बात बता रहा हूं, याद रखना, भूल जाओ Grammar, भूल जाओ बुक, ठीक है, एक आंसर सिंपल, सारी कंफ्यूजन क्लियर, उतना दिमाग ही नहीं लगाना। क्या है, जब भी कोई सेंटेंस इंटेरोगेटिव होगा, जब भी कोई सेंटेंस इंटेरोगेटिव होगा, उसमें पढ़ेगा हो या पढ़ता हो या पढ़ा हो, कोई भी पर्सन हो, आँख बंद करके उसमें हैव टू यूज कर लेना, हैज टू हैड टू से कोई मतलब नहीं, बात खत्म। अब हो गया क्लियर? भूल जाओ किताब को, Grammar को। फिर से रिपीट कर देता हूँ। किसी भी सेंटेंस में अगर पढ़ेगा हुआ, पढ़ता हुआ या फिर पढ़ा हुआ, अगर वो सेंटेंस सवाल है, भूल जाना has to have to had to को, आँख बंद करके हैव टू डाल देना, बात खत्म। हो गया?
जब क्वेश्चन रहेगा तब
जब क्वेश्चन होगा तो। अगला सवाल।
सर एक क्वेश्चन था वो दूध पीते पीते मर गया तो ही did drinking milk तो सर यहाँ पे आई
हम्म, ही डिड ड्रिंकिंग नहीं है वो, आपने शायद उतारा गलत है या फिर बोल गलत रहे।
सर मैंने वही लिख लिया था।
ठीक है, अब सुनो मैं बताता हूँ इसका कॉन्सेप्ट। सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है कि वो दूध पीते पीते मर गया, है ना? ऐसे हमें कई बार सेंटेंसेस मिलते हैं, वो दूध पीते पीते मर गया। अब सुनने में लगता है कि पता नहीं कितना टफ सेंटेंस है कि वो दूध पीते पीते मर गया, कैसे सॉल्व करें, है ना? घबरा जाते हैं कि कैसा सेंटेंस है भाई। कुछ नहीं है, अभी ऐसे सॉल्व करोगे आप लोग इसको। कैसे? वो दूध पीते पीते मर गया। सबसे पहले हमें बेस पकड़नी है सेंटेंस की कि वो मर गया। अब बोलो कितनी बार मरा?
एक बार।
तो पास्ट एक्टिविटी में गया, सिंगल मोमेंट। फॉर्मूला क्या? पी प्लस वी टू। तो पी प्लस वी टू पर सेट किया कि वो मर गया, ही डाइड, ही डाइड। अब आगे सुनो मैं क्या बोलने वाला हूं। जब भी आपको किसी सेंटेंस में ऐसे वर्ड्स आए, पीते पीते, खाते खाते, जाते जाते, या फिर पीते हुए, खाते हुए, जाते हुए, या फिर पी पी के, खा खा के, जा जाके, या फिर पी के, खा के, जाके, इस तरह के कभी भी वर्ड्स अगर आए किसी सेंटेंस में, कुछ नहीं करना होता है, आँख बंद करके वी फोर यूज करना होता है। क्या करना होता है? वी फोर का मतलब I N G.
I N
तो यहां पर क्या हुआ, वो मर गया, ही डाइड। अब क्या करते कर मरा? दूध पीते पीते। तो पीना मतलब क्या हुआ? ड्रिंक। तो उसका वी फोर क्या हो जाएगा? तो आंसर क्या निकला? ही डाइड ड्रिंकिंग मिल्क। हो गया, ही डाइड ड्रिंकिंग मिल्क। कुछ था? अब देखो, वो दौड़ते दौड़ते गिर गया, तो सबसे पहले वो गिर गया, पी प्लस वी टू पर सेट कर देंगे, ही फेल डाउन। अब क्या है, दौड़ते दौड़ते, दौड़ना मतलब उसके साथ आंसर
He fell down running.
हो गया। क्या था? कुछ था? अब देखो वो रोते रोते सो गया, तो सबसे पहले वो सो गया, ही स्लेप्ट। अब क्या
left
Left right.
हो गया? ही स्लेप्ट क्राइंग। कुछ था? एकदम इजी। चलो अगला सवाल।
वो तुम्हें क्या सिखाना चाहता था?
हाँ जी,
क्यों चाहता था के साथ तो शुड हैव होता है।
ठीक।
उसमें का
शुड हैव किसके साथ होता है? चाहता है के साथ होता है कि चाहिए के साथ होता है?
चाहिए तो
चाहता था।
किसके साथ? किसके साथ? चाहिए कि चाहता?
चाहिए।
तो उसमें चाहिए है कि चाहता है?
चाहता।
तो फिर शुड कहाँ से आएगा?
बस चाहिए के लिए शुड है।
सर चाहता था कि शुड हैव लगता ना।
चाहिए के साथ था, थी, थी होगा, तब होगा शुड have plus we three. यहाँ चाहता है, कितनी बार चाहता था? तो सिंगल मोमेंट का इंटेरोगेटिव हो गया, इसमें इसमें शुड का कोई मतलब नहीं, काम ही नहीं है। अगला सवाल,
होता है।
वो तुम्हारी तारीफ करता रहता है, ये चैप्टर का नाम है कीप ऑन। अगर यूट्यूब पर सर्च मारोगे keep on by SARJEET SIR, आपको पूरा पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक।